मैं हूँ आपका मित्र, आपका सक्ठा, आपका फ्रेंड कमल अंदलाल और मैं आप सभी दश्वकों का हार्तिक भी नन्दम करता हूँ स्वागत करता हूँ, वेलकम करता हूँ वास्तु का सच सर्फ एस्टो तक पर इसलिए एस्टो तक को लाइक करें, सब्स्राइब करें और शेर करें हमारे वीडियोज यूच्यूब और फिस्बुक पर तो चलिए अब कमल नंदलाल से आपके मित्र, आपके सखा कमल नंदलाल से जान लीजे आज का विशय क्या है कहीं आप भी तो नहीं रखते, गलत दिशा में बरतन हो सकते हैं, पारेवारिक जगडे का शिकार आपने कहवत तो सुनी ही होगी, कि जहां पर भी दो बरतन हों आपस में टकराते जरूर हैं जियां सच्चाई हैं, बरतन अगर गलत दिशा में रख दिये जाएं, तो वो निश्चित रूप से बहुत बुरा प्रभाव देते हैं पारेवारिक इस्तिती को और कई लोग गलत दिशा में बरतन रखके पारेवारिक विवाद को जन्म भी देते हैं, जाने अंजाने कोई भी ऐसी चीज नहीं है, जो वास्तु से संबंद ना रखती हो, उसका मूल भूत कारण है, वास्तु हर जगे पर वास करता है, तो चलिए आज आपको भूती विशेश चीज बताने जा रहा हूं, घर की इन दिशाओं में बरतन रखने से क्या परेशानी होती है, देखे अमुमन लोग स्टील के और अलूमिनि雍 के बतन इस्तामाल करते हैं, कुछ लोग क्रौक्री का इस्तामाल करते हैं, जो अमोमन चीनी मिट्टी से वनीवी होती है कुछ मेलमाइन का इस्तमाल करते हैं और कुछ लोग विशेशतर कुछ लोग आज भी पारंपर एक रूप से पीतल और कांसेगर बरतनों का इस्तमाल करते हैं लेकिन बहुत कम है तो आज हम बात करेंगे मेजौरिटी चीजों अमोमन लोग भारत के लगबख लगबख 96-97 बतिशद लोग आमदिनों स्टील के वरतनों में खान पान करते हैं और आपने देखा होगा लोग जब स्टील के बरतनों को धोते हैं एकटा तो उसको उल्टा करके रख देते हैं ताकि वो जल्दी सूख जा उसमें से पानी निथर जाए लेकिन क्या आपने कभी महसूस किया है कि किसी भी दिन आपके घर में अगर बरतन आपस में ज़्यादा तकरा रहे हूँ या बरतन नीचे गिर रहे हूँ तो आपके जीवन में पारेवार एक विवाद की स्टिती बन जाती है घरेलू जगड़े हो जाते हैं इसका सबसे बड़ा कारण है बरतन जो है हमारे जीवन में उसको हमने धनवंत्री से जोड़ा है अब धनवंत्री से करत क्या है धनवंत्री एक वैद थे जिनकी पूजा हम धन्त्रयोदिशी धन्तेरस के दिन करते हैं हम बirtन भी खरीद के लिए के आते हैं कसी भी तरीके का बरतन एक कुंभ के समान ही होता है कि अब कुम्भ से सम्झेए अड़ क्या है कि मतलब को मतलबром कनल भता एक अई गया साहुता च्यसम त कि मिल रखते हैं यह हम सब दो सकते या हम चावल भी रख सकते हैं पकाने के पस्चत कुम्ब की लोकेशन अलग-अलग बताई गई है खाली बरतनों को रखनी की पोजिशन अलग-अलग बताई गई है और यह भी कहा जाता है कि बरतनों को कभी भी ढखकर नहीं रखा जाता बास्तु पिसाब से लेकिन कौन सी द घर की उत्तर दिशा में नहीं रखने चाहिए अन्य था धन तो बड़ेगा लेकिन उटूंब में सुक्व का वास नहीं रहेगा सर्व स्रेष्ट बरतन रखनी की जगह है उत्तर पूर्व यहां पर बरतन धन भी देता है स्वास्त भी देता है और पारवरेक सुब भी देत बरतन रखने से अमूमन घर की पारिवारिक जो महिलाएं हैं उनको शार्यदिक कष्ट होते हैं बात करते हैं अब दक्षण दिशा की दक्षण दिशा में बरतन रखने से आपके घर का जो सबसे कमव सदस्य है उनकी सिहत पे विगारा जाता है बात करते हैं दक्षण चंदिशा में परतन रखने से अमूमन व्यप्ति के कार शेत्र में जो अरनीं में वरा फैमिली का उसके प्रोफेशन में दिक्कते आती हैं और जितनी भी भुजूर्ग होते हैं उनके सिहत में दिक्कते आना शुलू हो जाती है घर की उत्तर परस्चन दिशा यानि कि वर्तन रखने से भी मूलत है क्या होता है धन जो होता है वो संचत आच्छा हो जाता है कि परिवार सदस्यों के बीच में बहुत रहती है कई लोगों का किचन परदिश्बास हो जाता है बड़तन हम और जो जिब्स इन पे रखतें ऐसे में सरवाधिक समस्या जो आती है वो आती है पारिबार्यक सदस्यों के बीच में अंतरभेद हो जाता है डिस्पीट हो जाता है ये कारण है और व्यक्ति का तूप से व्यक्ति आगे प्रभाव शीली नहीं होता है तो दर्शकों सबसे बहतर direction है बरतन रखने के लिए North East, North और East इस दिशाम में बरतन रखने से पारिवार एक कलहे नहीं होती है और धन संपता भी बढ़ती है तो चलिए प्रोग्राम को खितम करने से पहले देता हूँ आज आपकी खास टिप अगर आप भी पारिवर एक पीड़ा से गुजर रहे हैं गरेलू जगड़े आपके जिवन में बहुत होते हैं तो आप एक विशेष काम करें यह काम करें कि आप अपने घर के मध्य में घर के सेंटर में एक पानी का बाउल ले ले और इस बाउल के अन्दर नो अलग-अलग रंग के पत्थर कलर फुल पत्थर जो है वह डाल कर रखें और शांग के समय उसमें एक दीपक टेरता वा दी बाकात होगी तब तक देखते रहें सुल तक और अपने मित्र अपने सखा अपने फ्रेंड कमल लंदाल को अजाज़त दीजेगा नमस्कार